Hello everyone, welcome back to our YouTube channel JK study info. इस वीडियो में हम बात करेंगे JKSSB VLW जो Panchayat Secretary पोस्ट्स हैं, expected question paper, previous year questions हम यहां पर डिस्कस करेंगे। आप सबको मालूम होगा आपका जो एग्जाम है वो 10 दिसंबर को रहने वाला है। पार्ट फर्स्ट हमने इसका डिस्कस किया था, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने उसमें अच्छा रिस्पॉन्स दिया और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा कि ये थोड़ा ईजी है। तो आज हमने यहाँ पर पार्ट सेकंड लाया जो कि आपका बहुत ही मॉडरेट पेपर रहने वाला है। वीडियो को आपने एंड तक देखना है और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना है। Let's start our video. आज का जो पहला क्वेश्चन है हमारा वो है which of the following elements has the lowest melting point. ये जो एलिमेंट्स आपको दिए गए हैं टाइटेनियम, टंगस्टन, आर्गन, निकल, इनमें से किसको सबसे कम मेल्टिंग पॉइंट है? सबसे पहले अगर हम यहाँ पर टाइटेनियम की बात करेंगे, टाइटेनियम का मेल्टिंग पॉइंट है आपका 1660। इसी तरह टंगस्टन का है यहाँ पर 3410 और इसी तरह आर्गन का है माइनस वन एटी नाइन और साथ में नेक्स्ट है निकल, निकल का है आपका 1453। तो सबसे लोवेस्ट जो मेल्टिंग पॉइंट है वो है आर्गन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bajirao first 1720 to 1740 AD was the ruler of which dynasty. Bajirao first जो था वो किस डायनेस्टी का रूलर था? यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं नंदा, पेशवाज, हरियंका, मौर्य। इसका जो सही ऑप्शन है अगर आपको मालूम है तो कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट कीजिए। इसका सही ऑप्शन है पार्ट बी पेशवाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, instrument for measuring light intensity is called. यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं ल्यूसीमीटर, कायरोमीटर, कैनोमीटर, बारोमीटर। आपको कहना है किस इंस्ट्रूमेंट से हम लाइट इंटेंसिटी को मेजर करते हैं। इसका जो सही ऑप्शन है वो है ल्यूसीमीटर, जिसको फोटोमीटर भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है important question, which team won the 2016 UEFA football championship. किस टीम ने 2016 यूईएफए फुटबॉल चैंपियनशिप जीता? ऑप्शंस दिए गए हैं पोर्टुगल, यूएसए, जर्मनी, ब्राजील। इसका जो सही ऑप्शन है वो है पोर्टुगल और पोर्टुगल ने ये पहला टाइटल अपने नाम किया था 2016 में। और अगर हम बात करेंगे यहाँ पर यूईएफए, इसकी फुल फॉर्म क्या है? यूईएफए फुल फॉर्म है the union of European football association. याद रखना ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following causes rainfall during winters in the north western part of India. इनमें से किसकी वजह से विंटर में रेनफॉल होता है north western part of India में? यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं western disturbances, cyclonic depression, south west monsoon और रिट्रीटिंग मानसून। यहाँ पर आपको सही ऑप्शन चूज करना है। अगर आपको सही ऑप्शन मालूम है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन जरूर करना। इसका जो सही ऑप्शन है वो है part A western disturbances. Next question है which among the following is called as land of the midnight sun. किसको इनमें से land of the midnight sun कहा जाता है? यहाँ पर आप देख सकते हो option Norway, Sweden, Denmark and France. इसका जो सही ऑप्शन है वो है नॉर्वे। नॉर्वे को लैंड ऑफ मिडनाइट सन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। The mountain range which divides the north and the south India is. कौन सा वो माउंटेन रेंज है जो नॉर्थ और साउथ इंडिया को डिवाइड करता है? ऑप्शन दिए गए हैं हिमालयाज, नेक्स्ट ऑप्शन है Western Ghats, next option Vindhyas and option D is Satpura. यहाँ पर आपको सही ऑप्शन चूज करना है। इसका जो सही ऑप्शन है वो है विंध्यास। विंध्यास नॉर्थ और साउथ इंडिया के माउंटेन रेंज को आपस में डिवाइड करता है। Now next question is which state in India has the largest cover area of forest. India के किस स्टेट को ज्यादा फॉरेस्ट एरिया कवर है? यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं Uttarakhand, Madhya Pradesh, option C Kerala, option D Uttar Pradesh. इसका जो सही ऑप्शन है वो है part B Madhya Pradesh. Next question है आपका important question, longest day in the northern hemisphere is. सबसे बड़ा दिन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कब होता है? यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं twenty first March, twenty first September, twenty first June और ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल। इसका जो सही ऑप्शन है वो है part C, that is your twenty first June. Twenty first June north hemisphere में सबसे लॉन्गेस्ट डे माना जाता है, लेकिन कहीं कहीं पर यह कहा जाता है कि या तो जून ट्वेंटी या जून ट्वेंटी टू, ये डिपेंड करता है ईयर पे या टाइम जोन पे, जिस टाइम जोन में आप हो। तो आपने याद रखना है ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी टू जून तक सबसे लॉन्गेस्ट डे होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है who coined the term ecology. Options दिए गए हैं। इसका जो सही ऑप्शन है अर्नेस्ट हेकल। अर्नेस्ट हेकल ने इकोलॉजी टर्म दी है और ये जो अर्नेस्ट हेकल था ये एक जर्मन ज़ूलॉजिस्ट था। जर्मन ज़ूलॉजिस्ट था ये कौन? Ernst Haeckel. Next question is flash floods are associated with. Flash floods किसके साथ एसोसिएटेड हैं? ऑप्शंस दिए गए हैं thunderstorms, cyclonic storms, tsunamis and tornado. आपको सही ऑप्शन इसमें चूज करना है। इसका जो सही ऑप्शन है वो है thunderstorms. Next question, most important question, the longest river in Asia is. Asia का सबसे लॉन्गेस्ट रिवर कौन है? Option A Indus, option B Yangtze, option C Hwang Ho, option D Ganga. इसका जो सही ऑप्शन है वो है पार्ट बी यांगटीजी। यांगटीजी वो रिवर है जो एशिया का, एशिया कॉन्टिनेंट का सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है। और आपको यहाँ पर बता दूं ये जो रिवर है ये चाइना का रिवर है और चाइना का भी लॉन्गेस्ट रिवर यही रिवर है, Yangtze river. Now next question is the busiest ocean trade route of the world is in. सबसे busiest ocean trade route world में कहां पर है? ऑप्शन दिए गए हैं Atlantic Ocean, Arctic Ocean, Indian Ocean, option D is Pacific Ocean. सही ऑप्शन आपने चूज करना है। अगर आपको मालूम है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन जरूर करना। इसका जो सही ऑप्शन है वो है part A, that is your Atlantic Ocean. Next question is where did Rigvedic Aryans lived in India.
कहाँ पर ऋग्वैदिक आर्यंस हिंदुस्तान में रह रहे थे? ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं northern India, all over India, eastern part of India, Sapta Sindhu area. इसका जो सही ऑप्शन है वो है part D, that is your option Sapta Sindhu area. अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लास्ट में नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना आपके कितने आंसर सही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही मॉडरेट लेवल क्वेश्चन है। Consider the following statements regarding freedom movement. आपने ये जो नीचे पॉइंट्स दिए गए हैं यहाँ पर आपने स्टेटमेंट सही कहना है कि इसमें से कौन सा सही स्टेटमेंट है फ्रीडम मूवमेंट के रिलेटेड। यहाँ पर पहला जो स्टेटमेंट है, the Congress was split into two factions as it is Surat session in 1907। इसी तरह next movement, Bal Gangadhar Tilak revived the festivals of Ganpati and Shivaji in Maharashtra to arouse a new spirit among the youth of the country. Next part, Aurobindo Ghosh was arrested in the connection with Alipore bomb case. ये है तीन स्टेटमेंट्स, आपने कहना है कौन से स्टेटमेंट्स फ्रीडम मूवमेंट के रिलेटेड सही है। ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, option A third only, option B one and second, option C second and third, यहाँ पर ये थर्ड होगा, option D one second and third, all of the above. तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है D part, that is all of the above. सारे स्टेटमेंट्स फ्रीडम मूवमेंट के रिलेटेड सही है। यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को गौर से देखना, ये पीडीएफ भी आपको मैं प्रोवाइड करूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप पर, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, या आप हमारा जो JKSSB group है टेलीग्राम पर जहां पर हम क्विजेस डालते हैं तो आप वो ज्वाइन कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following pairs is not correctly matched. इनमें से कौन सा पेयर करेक्टली मैच नहीं किया गया है? पार्टीशन ऑफ बंगाल, क्या पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905 में हुआ? फाउंडेशन ऑफ मुस्लिम लीग, क्या फाउंडेशन ऑफ मुस्लिम लीग 1906 में हुई? क्या नेक्स्ट ऑप्शन सूरत स्प्लिट 1907, क्या सूरत स्प्लिट 1907 में हुआ? Next option transfer of India's capital from Kolkata to Delhi in 1909। आपने इस क्वेश्चन में देखना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें से सही नहीं है। अगर हम यहाँ पर बात करेंगे पार्टीशन ऑफ बंगाल वो 1905 में हुआ था, फाउंडेशन मुस्लिम लीग 1906 में हुआ था ढाका में, इसी तरह सूरत स्प्लिट ये भी 1907 में हुआ था, लेकिन जो transfer of India's capital from Kolkata to Delhi था वो इस टाइम नहीं हुआ था, वो हुआ था ट्वेल्थ दिसंबर 1911 में।
ये इसका सही ऑप्शन रहने वाला है। तो इसमें से ये इनकरेक्ट है, आपको सिर्फ इनकरेक्ट चूज करना था, बाकी यहाँ पर सही है। लेकिन ये जो हुआ था ये 1911 में हुआ था, ये ट्रांसफर ऑफ इंडियाज कैपिटल 1911 में हुआ था। Next question, important question, when was the Muslim League established? Muslim League कब बनाई गई थी? Option A 1904, option B 1906, option C 1910, option D 1950। इसका जो सही ऑप्शन है वो है 1906। आपको यहाँ पर बता दूं 30 दिसंबर 1906 ढाका, वहां पर ये मुस्लिम लीग एस्टेब्लिश की गई थी सबसे पहले। Next question is the famous Jama Masjid of Delhi was built by. Famous Jama Masjid जो दिल्ली में है किसने तमीर की थी? Option A Humayun, option B Akbar, option C Shahjahan, option D Aurangzeb. इसका जो सही ऑप्शन है वो है पार्ट सी शाहजहां, जो फिफ्थ मुगल एम्पायर था और इसकी जो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की गई थी वो 1644 में की गई थी। नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कब की गई थी। और आपको यहाँ पर मैं एक ट्रिक बता दूंगा, जो मुगल एम्पायर्स हैं आपने याद रखना है, अगर आपको कोई भी कहेगा कौन सा मुगल एम्पायर किस नंबर पे आता था, आपने एक ट्रिक याद रखनी है, B H A J S A B. Babur, Humayun, Akbar, Jahangir, Shahjahan, Aurangzeb, Bahadur Shah Zafar. यहाँ पर आप देख सकते हो शाहजहां फिफ्थ एम्पायर था मुगलों का। Next question is Megasthenes Indica deals with the history of. जो मेगास्थनीज इंडिका थी वो किसकी हिस्ट्री से डील करती थी? Option A Guptas, option B Satavahanas, option C Cholas, option D Mauryas. इसका जो सही ऑप्शन है वो है part D, that is your Mauryas. आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, who wrote the biography of Harshavardhana. Harshavardhana की बायोग्राफी किसने लिखी थी? Option A Aryabhata, option B Kalidas, option C Shekha, option D Banabhatta. इसका जो सही ऑप्शन है वो है बानाभट्टा। इसको दूसरे नाम से भी जाना जाता है, सिर्फ इसको बाना भी कहते थे। और नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना जो इसने ये बायोग्राफी लिखी हर्षवर्धना की उसको क्या कहते हैं, आपको वो कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन जरूर करना।